नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher पर। मैं हूं Ashok Wankhede और लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम the direct hit. आज मैं कुछ खबरें मेरे पास आई, कुछ तथ्य मेरे पास आए, उसके प्रकाश में मैं इस ram mandir के प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में जो शतरंज की बिछात बैठी है, बिठाई गई है और जो चालें चली जा रही हैं, इस पे प्रकाश डालने का प्रयास करूंगा और फिर अंत में बताऊंगा कि किसने हिट किया और कौन हिट हुआ। चंपत राय एक ऐसे शख्स है कि संघ ने एक समझदार व्यक्ति के तौर पे उन्हें प्रपोज किया और वो उस ट्रस्ट में एक पोजीशन पे बैठ गए। पहले कुछ जमीनों के घोटाले आए, उस पे लिपापोती हुई, लेकिन बाद में उनका आडवाणी जी को लेके एक वक्तव्य, फिर मोदी जी को लेके एक वक्तव्य, और फिर वो चांदी के फूल वाला वीडियो जब वायरल हुआ तो प्रश्न उठने लगे कि ऐसा क्या हुआ कि चंपत राय की बौद्धिक स्थिति पर सवाल उठने लगे। एक वरिष्ठ संघ के एक वरिष्ठ से जब मेरी बात हो रही थी तो उनने कहा कि ऐसा नहीं है, चंपत राय एक सुलझे हुए इंसान है, लेकिन एक जब गलती इंसान से होती है, उस, उस गलती के लिए जब बहुत बुरी तरह से उस इंसान पे प्रेशर पड़ता है और 10 ऐसी बातें उनसे कहलवाई जाती हैं जो उनके नेचर में नहीं है, उसके बाद उसका मन उठ जाता है उससे और फिर वो बिना इंटरेस्ट का कुछ भी बोलने लगता है। बात क्या हुई, जब 22 तारीख जनवरी की तय हुई रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के लिए, तब यह तय हुआ कि इतने लोगों को इनविटेशन जाएंगे, इतने हजार लोग आएंगे, विभिन्न लोग होंगे, राजनीतिक होंगे, खिलाड़ी होंगे, फिल्म वाले होंगे, जो कार सेवा में आए वो होंगे। आज तो पता पड़ा कि जो जिस बेंच ने सुप्रीम कोर्ट के ये डिसीजन दिया उन तमाम जज साहब को भी इनवाइट किया गया है। इसमें कोई बुरी बात नहीं, जाए ना जाए व्यक्तिगत मामला होता है।
उन्होंने पहले भी जो वक्तव्य दिया था कि प्रधानमंत्री के लिए समय मांगा है, प्रधानमंत्री कार्यालय से समय आते ही, क्योंकि प्रधानमंत्री कार्यालय, राष्ट्रपति कार्यालय, गवर्नर, मुख्यमंत्री, इनका समय लेना पड़ता है। आपके कार्यक्रम के अनुसार उनका समय मिले बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि इन सभी महानुभाव व्यस्त होते हैं और इनके छः-छः महीने के आगे के प्रोग्राम बुकड रहते हैं। तो उन्होंने कहा कि समय मिलेगा, 22 तारीख का समय मिला, उस दिन का एक शुभ मुहूर्त निकाला गया। मैं तो हमेशा कहता हूँ रोज कुछ शुभ मुहूर्त भी होते हैं, कुछ अशुभ समय भी होता है। तो शुभ मुहूर्त में ये प्राण प्रतिष्ठा होने लगी, बात यहाँ तक ठीक है। फिर खबर आई कि आडवाणी जी और जोशी जी को भी इनवाइट किया गया। ये बीजेपी के मार्गदर्शन मंडल के वरिष्ठ नेता हैं। आडवाणी जी वो है, यदि आडवाणी जी पूरी ताकत झोंकते नहीं तो नरेंद्र मोदी शायद मुख्यमंत्री भी नहीं बनते, और मुख्यमंत्री बनने के बाद लगातार बने भी नहीं रहते, क्योंकि पूर्ण रूप से यदि हिमालय जैसा उनके पीछे कोई खड़ा था तो नरे-, नरेंद्र मोदी जी के तो lal krishna advani थे। लेकिन जब इंसान सत्ता में आता है, दिल्ली की सत्ता का कैरेक्टर बहुत खराब है, इसका इतिहास है, दिल्ली का तख्त अपने वालों का बलि देके ही मिलता है, और ऐसा ही हुआ। आडवाणी जी को किनारे लगाते हुए नरेंद्र मोदी पार्टी पर स्थापित हुए, प्रधानमंत्री बने, और नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ थोड़ा सा सुर निकालने पे वो अब मार्गदर्शन मंडल में घर पे बैठे हैं, और अब उन्हें सिवाय मोदी जी के सामने झुकने का और कोई चारा नहीं बचा। जब नरेंद्र मोदी जी को या वरिष्ठ नेताओं को ये पता पड़ गया कि आडवाणी जी और जोशी जी भी इनवाइट किए गए हैं, तो ये बात तो तय थी कि जोशी और आडवाणी जी होंगे। ये तो ram mandir आंदोलन के वो जननायक है कि जिन्होंने राम के नाम जपते हुए जो यात्रा रथ यात्रा निकाली थी, उससे भाजपा में पूरा देश करवा दिया था, और भाजपा का यदि उत्थान हुआ है तो उसमें आडवाणी जी की रथ यात्रा का बहुत बड़ा योगदान है। उस रथ यात्रा का गुजरात का पूरा मैनेजमेंट नरेंद्र मोदी देख रहे थे, क्योंकि तब वो गुजरात के ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी थे, general secretary organisation Gujarat BJP. मैं भी आडवाणी जी के साथ उस यात्रा में था। मैंने उस यात्रा की सफलता के लिए नरेंद्र मोदी जी को भी काम करते हुए देखा है। जब तीर निकल चुका था और इनविटेशन जोशी जी, मुरली मनोहर जोशी और lal krishna advani जी को चले गए थे। उसके बाद प्रेशर आया कि उनको इनविटेशन दिया क्यों, क्योंकि वो आएंगे तो लाइमलाइट लेके जाएंगे और हमारा वर्तमान नेतृत्व सारा फोकस खुद पे रखता है। ये बात निर्विवाद रूप से कई जगह सबूतों के साथ प्रूव हो चुकी है और होनी भी चाहिए। यदि एक नेता है तो हमेशा चाहेगा कि सारा फोकस उस पे रहे। यदि कोई दूसरा सेलिब्रिटी आ जाता है तो फोकस हटता है और ये फोकस रखने का समय है क्योंकि 2024 के चुनाव 3 महीने बाद है लोकसभा के। ऐसे में फिर बड़ी अजीब बात चंपत राय जी ने कही कि हमने उनको न्योता तो भेजा है, लेकिन ये भी बोला है कि आने की जरूरत नहीं, आपकी वृद्धावस्था देख के आप वहीं से रामलला के इस कार्यक्रम में घर बैठे ही शरीक हो जाइए, यह आने की जरूरत नहीं। ये बाकायदा मीडिया में बोला गया। यदि आपको लगता है कि उनकी वृद्धावस्था है तो आप उनको जरूर इंफॉर्मेशन देते कि रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है, लेकिन आपके वृद्धावस्था को देखते हुए, आपकी तबीयत को देखते हुए हम आपको लेके नहीं जा रहे हैं। इनविटेशन भेजना ये रेगुलर प्रोसेस का काम था और उसमें चंपत राय के मन में कोई खोट नहीं थी। लेकिन उनसे ये गलती हो गई, ये जब ऊपर वालों ने बताया तो रेक्टिफिकेशन के लिए उनसे ये भी कहलवाया कि इन दोनों को आने की जरूरत नहीं। लेकिन बात उल्टी हो गई। जैसा ही चंपत राय का ये वक्तव्य मार्केट में आया, पूरे कार्यकर्ताओं में एक रोष व्याप्त हुआ। संघ भी कहीं इससे असहज हुआ। आडवाणी जी को घर बिठाने का मुख्य जो पीछे सारा रचा गया और आडवाणी को घर बिठाया गया, उसमें संघ का हाथ है, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि संघ का नेतृत्व आडवाणी जी से बहुत जूनियर था। संघ कतई नहीं चाहेगा कि बीजेपी में उनसे सीनियर लोग बैठे रहे। संघ अपना वर्चस्व बताने के लिए हमेशा बीजेपी में जूनियर लोग ही चाहेगा और उसी प्लान के तहत आडवाणी जी की घर बिठाए गए। लेकिन आडवाणी जी को अपमानित करना संघ कभी कभी भी नहीं चाहता था। लेकिन इनविटेशन दे के ये कहना मार्केट में कि उनको हमने बोला मत आइए, ये आडवाणी जी का अपमान था। ये जब सब असहज हुए तो फिर वीएचपी को लगाया गया, विश्व हिंदू परिषद को, और उन्होंने कहा कि आडवाणी जी चिंता ना करें, हम चार्टर्ड प्लेन से उनको लेके जाएंगे।
लेकिन इस गलती से हमारे भगवान इतने नाराज हैं, जब उनको पता पड़ गया चंपक राय को, तो फिर चंपक राय डर के मारे दो कदम आगे चले गए और उन्होंने मोदी जी को विष्णु का रूप कह दिया। वो चाटुकारिता की हद थी। स्वयं मोदी जी भी नहीं चाहेंगे कि उन्हें कोई विष्णु का रूप कहे। मुझे याद है पूना के पास मोदी जी का एक मंदिर बना था और उस मंदिर में पूजा अर्चना भी शुरू हो गई थी, तो मोदी जी ने बाकायदा मैसेज भेज के वो मंदिर डिसमेंटल करवाया। वो कतई नहीं चाहेंगे, वो राम भक्त ही बनना चाहेंगे, वो भगवान नहीं बनना चाहते। उसमें भी जब उनको लताड़ पड़ी तो फिर उन्होंने जैसा चल रहा है काम ऐसा चलने दो, अब किसी कंट्रोवर्सी में नहीं पड़े। और उसी में वो चांदी वाला वीडियो आ गया मार्केट में। जब वो चांदी के फूल लेके आए तो उन्होंने कहा कि कहाँ रखेंगे भाई, हमारे पास रखने की जगह भी नहीं है। और ये Ayodhya है, यहाँ गला काट लेते पैसे के लिए लोग। साठ साठ करोड़ रुपए के तो दरवाजे हुए हैं हमारे मंदिर के। मुझे तो चिंता उसकी है कहीं कोई पुजारी का गला काट के दरवाजा नहीं निकल लिया, मैं तो अब जाऊंगा ही नहीं वहां पे। उनकी जो बॉडी लैंग्वेज और भाषा थी वो एक नाउम्मीद व्यक्ति की थी कि चलो बस एक राम का मंदिर पूरा हो जाए और मैं यहां से मुक्त हो जाऊं। ये खबर, ये पूरी कहानी जब कल मैं किसी इशू पे बात कर रहा था किसी वरिष्ठ संघ के प्रचारक से, तो उन्होंने समझाई, क्योंकि मैंने कहा कि संघ में इतने पढ़े लिखे लोग हैं, इतने बैलेंस्ड लोग हैं, ये चंपत राय जी को क्या हो गया? तब चंपत राय जी को डिफेंड करते हुए ये सारी बातें जब पता पड़ी तो पता पड़ा कि राम के नाम में, राम जी के इस आयोजन में भी लगातार राजनीतिक पेतरेबाजी चल रही है। इसलिए मैंने कहा शतरंज की बिछात भी सही हुई है और हर इंसान अपनी चालें चल रहा है। बिल राम के नाम से फट रहा है। इसमें चंपत राय ने भलमानसपन से आडवाणी जी, जोशी जी को इनवाइट किया और इससे हिट कोई और दिल्ली में हो गया और फिर उसने वापस जो हिट किया उस हिट से अभी चंपत राय उभरे नहीं हैं।
यही एक खास खबर थी जिसका विश्लेषण कौन कैसा हिट हुआ और कौन कैसा हिट करता है, ये मैं आपके पास जानना चाहता था, क्योंकि अब अयोध्या का ये इवेंट कार्निवल बन चुका है। Multinational companies, national companies showcase करने के लिए अपने अपने प्रोडक्ट उतार रही है। आप राम नाम का जप जाते समय रास्ते में आपको कोका कोला पीना हो तो वेंडिंग मिल जाएगी, फ्री में हाजमोला मिल जाएगा, बिस्लेरी से लेके फॉर्चून से लेके इमामी से लेके पार्ले से लेके तमाम प्रोडक्ट वहाँ एंडोर्समेंट करने में लगे हैं, क्योंकि राम भक्त सिर्फ राम भक्त नहीं, किसके लिए धंधा भी है। राम भक्त कुछ लोगों के लिए मतदाता है, राम भक्त कुछ लोगों के लिए दक्षिणा देने की मशीन है, राम भक्त कुछ लोगों के लिए उपभोक्ता है, राम भक्त कुछ लोगों के लिए राम भक्त है। राम के लिए वो भक्त है, राजकीय दल के लिए वो एक मतदाता है, कंज्यूमर प्रोडक्ट के लिए वो एक उपभोक्ता है। आज इतना ही, कल फिर आता हूं किसी विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा यूट्यूब चैनल न्यूज़ लॉन्चर।